नमस्कार, मैं Vikash Meel, सहायक आचार्य भूगोल, राजकीय पीजी महाविद्यालय झुंझुनू। आज का हमारा टॉपिक है अपवाह प्रतिरूप, और इस अपवाह प्रतिरूप में भारत की नदियों का जो अपवाह प्रतिरूप है उनका अध्ययन इस टॉपिक के माध्यम से हम करेंगे। निश्चित रूप से अपवाह प्रतिरूप एक भौतिक भूगोल का विषय है, लेकिन भौतिक भूगोल के विषय के साथ ही ये भारत के भूगोल में भारत में प्रवाहित होने वाली नदियों के अपवाह प्रतिरूप का भी अध्ययन करता है। उसका विस्तार से वर्णन इस अपवाह प्रतिरूप के माध्यम से हम कर सकते हैं। अपवाह प्रतिरूप को मुख्यतया आठ प्रतिरूप में बांटा जा सकता है, जिसमें से मुख्यतया हैं द्रुमाकृतिक प्रतिरूप, आयताकार प्रतिरूप, वलयाकार प्रतिरूप, समानांतर प्रतिरूप, जालीनुमा प्रतिरूप, कंटकीय प्रतिरूप, अरीय प्रतिरूप एवं अध्यारोपित प्रतिरूप। इन प्रतिरूपों के अनुसार भारत में जो नदियां हैं उनका उदाहरण हम इस टॉपिक में ले रहे हैं। द्रुमाकृतिक द्रुमाकृतिक जो प्रतिरूप है उसकी जो लक्षण है, निश्चित रूप से वृक्ष की शाखाओं के सदृश फैला हुआ अपवाह प्रतिरूप ही द्रुमाकृतिक प्रतिरूप है। रवेदार शैलों के रूप में ये मिलता है, या यूँ कहें कि जिस प्रकार वृक्षों की शाखाएं या एक वृक्ष की शाखाएं फैली होती हैं, ठीक उसी प्रकार द्रुमाकृतिक प्रतिरूप भी इसी सदृश प्रतिरूप होता है, वृक्ष की शाखाओं के सदृश। भारत में द्रुमाकृतिक प्रतिरूप का सर्वप्रमुख उदाहरण है गंगा के मैदान की अधिकांशतः नदियां, या यूँ कहें कि भारत में द्रुमाकृतिक प्रतिरूप का मुख्य उदाहरण है तो उसका आंसर होगा गंगा के मैदान की अधिकांश नदियां। दूसरा प्रतिरूप या पैटर्न है आयताकार पैटर्न। सहायक नदियां मुख्य नदी से समकोणीय मोड़ पर मिलती हैं। जो सहायक जो नदियां हैं मुख्य नदी के समकोण पर यानी नब्बे डिग्री के कोण पर काटती हैं मुख्य नदी को सहायक नदियां। इस प्रकार एक आयत बनता है और उस प्रतिरूप को कहा जाता है आयताकार प्रतिरूप। और इस प्रतिरूप का भारत में विंध्यन की पहाड़ियों में जो नदियां बहती हैं या नदियां प्रवाहित होती हैं वो इसका बहुत ही अच्छा उदाहरण है आयताकार प्रतिरूप का। तीसरा है वलयाकार प्रतिरूप। इसमें परवर्ती नदियां अनुवर्ती नदी से मिलने से पूर्व वक्र या चापाकार मार्ग में प्रवाहित होती हैं। एक वलय बना करके परवर्ती और अनुवर्ती नदी एक सामंजस्य स्थापित करके एक वलय बनाती हैं और उस वलय के अनुसार ही उस वलय को या चापाकार मार्ग या वक्राकार मार्ग भी आप कह सकते हो, यह प्रतिरूप मुख्यतः वलयाकार प्रतिरूप के नाम से जाना जाता है। गुंबदाकार आग्नेय वेथोलित जो प्रवाहित जो नदियां हैं वो इसका प्रमुखतः उदाहरण है, जिसमें पिथौरागढ़ यानी उत्तराखंड, तमिलनाडु और केरल के नीलगिरी पहाड़ियों पर प्रवाहित नदियां वलयाकार प्रतिरूप का सर्व प्रमुख उदाहरण है। बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि नीलगिरी पहाड़ियों पर प्रवाहित नदी का जो प्रतिरूप है वो किस प्रकार का है, तो आंसर यहाँ होगा वलयाकार प्रतिरूप। अगला है समानांतर प्रतिरूप। नदियां एक दूसरे को एक दूसरे से समानांतर रूप से, यानी एक दूसरे को काटती नहीं है बल्कि एक दूसरे के पैरेलल बहती हैं, समानांतर बहती हैं। यह प्रतिरूप समानांतर प्रतिरूप कहलाता है। और पश्चिमी घाट में से जो अरब सागर की ओर जो प्रवाहित होने वाली जो छोटी एवं जो तीव्र नदियां हैं जो ज्वार भाटे का निर्माण करती हैं, उसे सॉरी जो एस्चुरी का निर्माण करती हैं, उन नदियों का जो प्रतिरूप है वह है समानांतर प्रतिरूप। अगला है जालीनुमा प्रतिरूप। एक जाल सदृश अपवाह जो तंत्र है वह जालीनुमा प्रतिरूप का उदाहरण है। सिंहभूमि में छोटा नागपुर की जो नदियां हैं वह जालीनुमा प्रतिरूप की उदाहरण को सार्थक करती हैं। जालीनुमा प्रतिरूप का सर्वप्रमुख उदाहरण भारत में छोटा नागपुर की छोटा नागपुर के पठार की जो नदियां हैं वह इसका सर्वप्रमुख उदाहरण के रूप में आप देख सकते हो। अगला है कंटकीय प्रतिरूप। इसमें नदियों का असंगत सम्मिलन होता है, मतलब कोई एक निश्चित पैटर्न इस कंटकीय प्रतिरूप में देखने को नहीं मिलता। यह नदी अपहरण का परिणाम है, मतलब वरद नदी जब अपने से सहायक या छोटी नदी को जब अपहृत करती है तो इस प्रकार के कंटकीय प्रतिरूप का उद्भव होता है। कोशी की सहायक नेपाल की अरुण नदी, कोशी जो नदी है जिसे बिहार का शोक भी कहा जाता है, इस नदी की जो सहायक नदी है जो कि नेपाल की अरुण नदी जिसे कहा जाता है, उसका जब कोशी नदी अपहरण करती है तो कंटकीय पैटर्न का निर्माण करती है। अब है अरीय। एक केंद्र से नदियां जब बाहर की ओर प्रवाहित होती हैं, यानी गुंबद के चारों तरफ ऐसे सर्कुलेट बना के, सर्कल बना के जब नदियों का प्रवाह होता है तो अरीय प्रतिरूप का निर्माण होता है। अमरकंटक की पहाड़ी से निकलने वाली नर्मदा, सोन, महानदी गिरनार यानी काठियावाड़, गुजरात एवं असम की मिकिर पहाड़ियाँ अरीय प्रतिरूप का बेहतरीन उदाहरण है। अंत, अंतिम जो प्रतिरूप है वह है अध्यारोपित प्रतिरूप। मूल शैल संरचना आधार से असंगत व नवीन नवीन अनावर्त शैल से स्वतंत्र। कहने का तात्पर्य है कि जो मूल संरचना होती है, जहाँ नदी का प्रवाह होता है, उस चट्टान की जो मूल संरचना होती है उससे मेल नहीं खाती यह यह पैटर्न, उससे असंगत और उससे अलग स्वतंत्र होकर के जब नदी का प्रवाह होता है तो उसे अध्यारोपित प्रवाह या अध्यारोपित पैटर्न कहा जाता है। दामोदर बंगाल का शोक जिसे कहा जाता है, स्वर्णरेखा, चंबल राजस्थान और मध्य प्रदेश की प्रमुख नदी, बनास राजस्थान की प्रमुख नदी तथा रीवा पठार की जो नदियाँ हैं वह प्रमुखतया उस मूल शैल शैल यानी मूल जो चट्टान है उनका अनुसरण नहीं करके नहीं करके एक नए शैल यानी उस मूल संरचना वाले शैल से अलग होकर के स्वतंत्र रूप से जो प्रवाह होता है उस प्रवाह को अध्यारोपित प्रवाह के नाम से जाना जाता है। यह एक सबसे अलग अपवाह प्रतिरूप है जो कि जिसमें कि नदियाँ हैं वह मूल संरचना का अनुसरण नहीं करती। इस प्रकार आज हमने अपवाह प्रतिरूपों का विस्तार से अध्ययन किया एवं देखा कि इन अपवाह प्रतिरूपों का अनुसरण किस प्रकार भारतीय नदियाँ करती हैं और उनका उदाहरण सहित वर्णन आज हमने किया। आज के लिए इतने ही, कल नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।